नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, basic shiksha vibhag से संबंधित एक महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूँ। अवकाश के नियमों में बदलाव किया गया है, जिसके संबंध में आदेश जारी किया गया है। देखिए, basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों और शिक्षणेतर कर्मचारियों को दे विभिन्न अवकाशों की प्रक्रिया के सरलीकरण के संबंध में महानिदेशक का एक आदेश जारी हुआ है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि महानिदेशक ने आखिर क्या आदेश जारी किया है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video WhatsApp group और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। देखिए, ये आदेश प्रेषित किया है ऋषिकेश दुबे, विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन, और ये प्रेषित किया सेवा में महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ। दिनांक 2 मई 2023 का ये आदेश है। देखिए, विभिन्न विषय है इसका, basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों एवं शिक्षणेतर कर्मियों को दे विभिन्न अवकाशों की प्रक्रिया की सरलीकरण के संबंध में। देखिए, अब फिलहाल जो आदेश प्रेषित किया है वो ऋषिकेश दुबे जो विशेष सचिव हैं उन्होंने किया है, क्योंकि महानिदेशक महोदय ने एक लेटर लिखा था इनको, उसी के संबंध में आदेश है। इसमें कहा गया है, कृपया उपर्युक्त वीक्षक अपने पत्रांक पत्रांक संख्या दी गई है जो महानिदेशक ने दिनांक एक तीन दो हज़ार तेईस को लिखा था, उसका संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके माध्यम से basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों एवं शिक्षणेतर कर्मियों को दे विभिन्न अवकाशों की प्रक्रिया के सरलीकरण के संबंध में उपलब्ध कराए गए प्रस्ताव पर शासन से अनुमोद, अनुमोदन प्रदान किए जाने का अनुरोध किया गया है। शासन द्वारा सम्यक विचारोपरांत आपके उक्त पत्र दिनांक एक तीन दो हज़ार तेईस द्वारा basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों और शिक्षणेतर कर्मियों को दे विभिन्न अवकाशों की प्रक्रिया के सरलीकरण के संबंध में उपलब्ध कराए गए प्रस्ताव पर सक्षम स्तर द्वारा अनुमोदन प्रदान कर दिया गया है। अतः मुझे इस संबंध में यह कहने का निर्देश हुआ है कि कृपया उक्त अनुमोदन के अनुपालन में अग्रतर आवश्यक कार्रवाई सुनिश्चित कराने का कष्ट करें। इन्होंने एक लेटर लिखा था जिसको मैं अभी बताता हूँ, आप दिखाता हूँ आपको, एक तीन दो हज़ार तेईस को उसमें सरलीकरण के लिए प्रस्ताव दिया गया था, तो उस प्रस्ताव का अनुमोदन कर दिया गया है। अब हम देखते हैं प्रस्ताव क्या था, किस तरह से सरलीकरण किया गया है। देखिए, ये लेटर है जो महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश ने लिखा था एक तीन दो हज़ार तेईस को, जिसको स्वीकृति मिल गई है। basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों और शिक्षणेतर कर्मियों को दे विभिन्न अवकाशों की प्रक्रिया के सरलीकरण के संबंध में आदेश लिखा था। इसमें देखिए कहा गया था, प्रस्ताव क्या था? ये प्रस्ताव थे वर्तमान प्रावधान, एक तरफ प्रस्ताव प्रावधान दिए गए हैं, दूसरी तरफ प्रस्तावित प्रावधान दिए गए हैं। ये सब प्रावधान प्रस्तावित किए गए थे और अब इनका अनुमोदन हो गया है। पहला है, समस्त प्रकार के अवकाश प्रकरणों में स्टाम्प पेपर पर शपथ पत्र लिया जाता था। जैसे आप स्टाम्प पेपर पर सीसीएल लेते थे या वो लेते थे तो आपको स्टाम्प पेपर बनवाना पड़ता था। तो इसका जो प्रस्तावित प्रावधान था, समस्त प्रकार के अवकाश प्रकरणों में स्टाम्प पेपर पर शपथ पत्र संबंधी व्यवस्था समाप्त किया जाना। तो अब स्टाम्प की व्यवस्था समाप्त हो गई है। अब सीसीएल में आपको स्टाम्प पेपर पर जो होता था शपथ पत्र, वो बनवाने की आवश्यकता आपको नहीं है। दूसरा, चिकित्सा प्रमाण पत्र प्रदान करने वाले अधिकृत चिकित्सकों का निर्धारण में समस्त रजिस्टर रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर शामिल नहीं थे। जो मेडिकल रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर हैं उनको शामिल नहीं किया गया था जो रजिस्टर्ड हैं। लेकिन अब जो वर्तमान प्रस्ताव प्राविधान है जो पास किया गया है, चिकित्सा प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु अधिकृत चिकित्सकों का निर्धारण में समस्त रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर को शामिल किया गया है। अब किसी से बनवा सकते हैं जो रजिस्टर्ड हैं मेडिकल प्रैक्टिशनर, उनसे आप चिकित्सा प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। तीसरा प्रस्ताव किया गया था, बाल्य देखभाल अवकाश एक बार में स्वीकृति हेतु अधिकतम दिनों की संख्या निर्धारित नहीं थी कि अधिकतम कितने दिनों का एक बार में बाल्यावकाश स्वीकृत हो सकता है, उसकी तिथि निर्धारित नहीं थी। लेकिन अब जो है बाल्य देखभाल अवकाश एक बार में सामान्यतः अधिकतम तीस दिनों के लिए दिया जाना, अब तीस दिनों के लिए दिया जाएगा एक बार में अधिकतम, कम तो हो सकता है अधिकतम। चुनाव, आपदा, जनगणना, बोर्ड परीक्षा ड्यूटी अथवा विद्यालय परीक्षाओं की अवधि व उससे पाँच दिवस पूर्व की तिथि हेतु प्राप्त दिल्ली प्राप्त बाल्य देखभाल अवकाश प्रकरणों को खंड शिक्षा अधिकारी ओब्लिक जिला basic shiksha adhikari द्वारा सम्यक विचार उपरांत निस्तारित किया जाएगा। उक्त से भिन्न अवधियों हेतु प्राप्त बाल्य देखभाल अवकाश प्रकरणों जैसे विद्यालय बंद होने की स्थिति छोड़कर को खंड शिक्षा अधिकारी द्वारा अनिवार्य रूप से अग्रसारित किया जाएगा। देखिए, अब उन्हें अग्रसारित करना ही पड़ेगा और जिला बेसिक अधिकारी द्वारा अनिवार्य रूप से स्वीकृत किया जाएगा। अगर आपका चुनाव, आपदा, जनगणना, बोर्ड परीक्षा ड्यूटी नहीं है तो इसमें तो इनको अधिकार है कि वे उन पे सम्यक विचार उपरांत उसका निस्तारण किया जाएगा। लेकिन इससे अलग अगर आप बाल्य देखभाल अवकाश लेते हैं तो उक्त से भिन्न अवधियों हेतु प्राप्त बाल्य देखभाल अवकाश प्रकरणों यानी विद्यालय बंद होने की स्थिति को छोड़कर को खंड शिक्षा अधिकारी द्वारा अनिवार्य रूप से अग्रसारित किया जाएगा, यानी आप उसको कैंसिल नहीं कर सकते और जिला बेसिक अधिकारी द्वारा अनिवार्य रूप से स्वीकृत किया जाएगा। देखिए कितनी अच्छी बात है, बाल्य देखभाल अवकाश एक बार में तीस दिन का दिया जाएगा और इसमें भी बता दिया गया है। काफ़ी अच्छा प्रस्ताव है और ये पारित हो गया है।
basic shiksha parishad के पत्र दिनांक 20 फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे के अनुसार basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों और शिक्षणेतर कर्मियों को ग्रीष्मकाश और शीतावकाश में सक्षम अधिकारी के आदेश पर कार्य किए जाने के सापेक्ष अर्जित उपार्जित अवकाश दिया जाता है। सक्षम अधिकारी इसमें निर्धारित नहीं था अब तक। तो इसमें प्रस्ताव किया गया था basic shiksha parishad के पत्र दिनांक 20 फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे के अनुसार basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों एवं शिक्षणेतर कर्मियों को ग्रीष्मावकाश ओब्लिक शीतावकाश के में सक्षम अधिकारी शासन स्तर राज्य स्तर के आदेश पर कार्य किए जाने के सापेक्ष अर्जित उपार्जित अवकाश दिया जाएगा। और पांचवा था वर्तमान में प्रतिकर अवकाश स्वीकृत किए जा रहे हैं। तो इसमें कहा था प्रतिकर परिषद विद्यालयों में कार्यरत कर्मियों को निबंधित अवकाश, प्रतिकर अवकाश व अध्ययन अवकाश अनुमन्य नहीं होना, यानी ये इनको अनुमन्य नहीं है। ये समझ में नहीं आया कि इसका क्या प्रावधान किया गया है। परिषद विद्यालयों में कार्यरत कर्मियों को निबंधित अवकाश, प्रतिकर अवकाश व अध्ययन अवकाश अनुमन्य नहीं होना, प्रस्ताव इन्हें ये अनुमन्य नहीं है। प्रतिकर अवकाश भी और निबंधित अवकाश भी और अध्ययन अवकाश भी। अतः basic shiksha parishad के अंतर्गत कार्यरत शिक्षकों और शिक्षणेतर कर्मियों को दे विभिन्न अवकाशों की प्रक्रिया का सरलीकरण के संबंध में प्रस्ताव संलग्न कर इस अनुरोध के साथ प्रेषित है कि शासन कृपया अनुमोदन प्रदान करने का कष्ट करें। तो ये आदेश दिए थे विजय किरण आनंद जी ने। तो देखिए इसमें क्या ये पास हो गए हैं। अब तो कुछ ही दिनों में एक और आदेश निकलने वाला जिसमें अब इसकी स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। लेकिन जो अंतिम है पांचवा, वर्तमान में प्रतिकर अवकाश स्वीकृत किए जा रहे थे लेकिन इनको शायद बंद कर दिया गया है। प्रतिकर अवकाश और अध्ययन अवकाश अनुमन्य नहीं है। तो कार्यरत कर्मियों को अब देखते हैं कि इसके बारे में क्या निर्णय आता है, ये देखने वाली बात होगी। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।